आज के वीडियो में सभी दीदी भैयों को नमस्ते हैं कपिल कुमार आईडी से एक कमेंट आया है उन्होंने हमसे पूछा है दीदी ये सीच जी का येंपी यार के बारे में बताईए तो दीदी आज की वीडियो मैंने इसी कमेंट के उपर बनाई है इस वीडियो में हम आप सब को बताएंगे कि स्वायम सहाता समू का येंपी यार क्या है येंपी यार बनाने से समू को क्या लाभ मिलता है येंपी यार बनाने का सही तरीका आप सब को बताएंगे तो MPR बनाते समय दीदी किन किन पुस्तकों का सहयोग लेना पड़ता है पुरी जानकारी आज आप सब को इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी तो वीडियो को पूरा एंड तक वाज करिएगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक सेयर और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा तो सबसे पहले दीदी हम आप सब को बता दें MPR MPR किसे कहते हैं ये जान लीजे तो MPR का मतलब हो गया M से हो गया मन्थली P से हो गया Progress और R से हो गया आपका Report तो MPR का मतलब हो गया मन्थली Progress रिपोर्ट मासिक प्रगती विवरण तो मासिक प्रतिवेदन किसे कहते हैं जिस रिपोर्ट में या जिस पुस्तक में पूरे माह के कामकाज लेन देन आई ब्याई योम लाव हानिका विवरण या व्यवरा होता है उसे ही मासिक प्रतिवेदन कहते हैं ठीक है दिरी चाहे आप मासिक प्रतिवेदन कहें या MPR दोनों ये कही बात है अब मासिक प्रतिवेदन बनाने से सोयम साहत समू को क्या लाव मिलता है ये भी जान लीजिए मासिक काम काज का पता चलता है हर महीने के आए बे के हिसाब का पता चलता है माहवार मासिक या हर महीने के लाव हानी का पता चलता है समाजिक कारियों का पता चलता है तो मासिक रिपोर्ट जब आप अपने समू का बनाएंगे तो इसे से पता चलेगा कि आपका समू कितना प्रगती कर रहा है कितनी उन्नती कर रहा है और इसे से ये भी पता चलेगा कि ये समाह में आपके समू को कितना फायदा मिला है और कितना हानी में आपका समू गया है और आप जब मासिक के प्रतिवेदन प्रतिमाह बनाएंगे त इसे से ये भी पता चलेगा कि जो समू के सदस्य हैं कुछ सामाजिक कारियों में रूची ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं सामाजिक कारी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं तो मासिक प्रतिवेदन क्यों बनाया जाता है तो इसलिए बनाया जाता है ये मासिक प्रतिवेदन जो होता है प्रतिमाह ग्राम संगठन में जमा होता है तो ग्राम संगठन जो है हर माह स्वयन सहाता समू की प्रगर्ती रिपोर्ट की समीच्छा करता है ग्राम संगठन देख प्रतेग स्वयम सहायता समू का मुल्यांकन करता है कितना इस समू को लाव मिला है कि हानी मिली है सारा कुछ जानकारी लेने के लिए जो है मासिक प्रतिवेदन प्रतिमाह समू का बनाया जाता है मासिक प्रतिवेदन बनाते समय एक बात आप लोग जरूर ध्यान दें जब भी आप मासिक प्रतिवेदन बनाएंगे तो दो प्रतलिपी बनेगी ठीक है एक प्रतलीपी आपके समूह में रहेगी और एक प्रतलीपी जो है ग्राम संगठन में जमा करना होगा मासिक रिपोर्ट या तो आप उसका फोटो कापी करवा कर एक अपने समूह में रख लीजिए और वर्जिनल ले जाकर के ग्राम संगठन में जमा कर लीजिए जब आप ये कलग से अपने पास रखेंगे तो अगले माह आपको मासिक रिपोर्ट बनाने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी उसी से आपको सारा डाटा मिल जाएगा और आसानी से अगले माह का भी MPR आप आसानी से बना सकते हैं अगर आप अपने पास नहीं तो बनाने में दिक्कत होगी फिर सारा कुछ बैठक बचत आए ब्या जोड़ना पड़ेगा रजिस्टर से निकालना पड़ेगा परिसानी आ सकती है ठीक है तो अब हम सुरू करते हैं मासिक रिपोर्ट कैसे बनती हैं तो ये देखिए ये हैं मासिक प्रतिवेदन ये हमार करने मासिक प्रतिवेदन तो देखिए मासिक प्रतिवेदन प्रतिमाह का बनता है ठीक है तो कब बनाएंगे जैसे हमको मार्च माह का मासिक प्रतिवेदन बनाना है मार्च माह 2023 का हमको मासिक प्रतिवेदन बनाना है तो हम कब बनाएंगे जब मार्च माह की पूरी बैठक स माह में क्या लिखना है? मार्ड वर्स में 2023 उसके बास समू का नाम गंगा ऐस जी हमने लिखा है आप अपना लिख सकती है गाउ का नाम लिखिए, ग्राम संगठन का लिखिए, सदशयों की संख्या आपके समू में कितने सदशय हैं लिख दीजिए जनपद का नाम लिख दीजे बिकास खंड का नाम लिख दीजे जैसे और भी मद रहते हैं जैसे बैंक का नाम भी लिखना पड़ता है समू की गठनतिती वगेरा लिखनी पड़ती है तो यह इसमें नहीं है और बहुत सारे मासिक प्रतिवेदन में रहता है जितना डाटा इसमें है उतना ही हम आपको जानकारी बताएंगे ठीक है तो यहाँ पे देखिए तीन कॉलम है तो क्या कुछ इसमें लिखना है आपको त दीन नमबर है समू की आई बे या विवरण का रिपोर्ट आपको इसमें देना है उसके बाद अगला पेज जो है समू सदस्यों के रिड़ और रिड़ भुकतान का विवरण आपको देना है तो किस प्रकार से देना है तो चलिए शुरू करते हैं तो यहाँ पे देखिए पहला बिंदू है इसमें क्या भरना है किस चीज का विवरण बैठक बचत उपस्तिती का विवरण आपको भरना है तो यह विवरण आपको कहां मिलेगा किस रजिस्टर में मिलेगा तो देखिए कारवाई रजिस्टर बचत पुस्तिका उपस्तिती रजिस्टर जो होता है उससे आपको इसका विबराण मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पर देखिए कितने कालम बने है एक दो तीन चार पाँच पाँच कालम बने हुए है तो पहले कालम में क्या है करम संख्या नंबरिंग करके लिखना है दूसरे में विबराण और उसके बाद पिछले माह तक इस म मतलब आप मार्च माह का मासिक प्रतिवेदन बना रही है तो मार्च माह से पहले फरवरी माह तक कितनी बैठक आपके समू की हुई है ओ लिखना है तो यहाँ पर देखिए पिछले माह फरवरी तक जो बैठक हुई है एक सो दो बैठक हुई है तो हमने लिख दिया है ठीक ह अब इस माह मार्च माह में कितनी बैठक हुई है तो मार्च माह में चार बैठक हुई है और किसी किसी माह में जो है पांच बैठक हो जाती है तो चार बैठक हुई है मार्च माह में तो यहां हम चार लिखेंगे उसके बाद क्या कर देना है दोनों बैठकों को एक साथ तो 102 में 4 और जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 106 यहां पे देखिए हमने लिख दिया है इसी प्रकार से दूसरा कॉलम जो है बचत का विवरण आपको कहां से मिलेगा बचत पुस्तिका से यदि आप बचत पुस्तिका लिख रही है तो वहां से आप देख सकती है तो व हमने देखा है तो यहां पे देखिए यह 11,220 रूपे बचत हुई है तो यहां पे हमने लिख दिया है और इस माह जो है मार्च माह में कितनी बचत हुई है 440 रूपेया तो मैंने यहां पे लिख दिया अब क्या करना है दोनों को जो है जोड़ देना है प्लस कर देना है ज उसके बाद उपस्तिती की जानकारी आपको कहा से मिलेगी उपस्तिती रजिस्टर से आपको मिल जाएगा, ठीक है, कितने सदस उपस्तित हुए है, कारवाई रजिस्टर से भी आप देख सकती है, ठीक है, रोकर बही से भी देख सकती है, यदि आपके यहाँ उपस्तिती तो उससे भी आप जानकारी ले सकती है प्रजेंटी यानि पिछले फरवरी माह में कितनी दीदियां आपके समू में उपस्थित रही तो वो परजेंटी आपको देखना है तो गिनना है तो इस समू में कुल 11 सदस हैं तो कुल पिछले माह में 4 बैठक हुई थी अप्रति मार्च माह में भी सभी सदसुपस्थित रहे किसी ने अपसेंट नहीं रहा तो यहां पे भी 44 बैठक जोड़ी गई है लिखी गई है ठीक है तो दोनों को जोड़ने के बाद जो है कुल यहां पे 88 बैठक हुई है इसी प्रकार से आपको भी लिखना है अगर इस में से कोई एक दो दीदी नहीं आती बैठक में तो वह घट जाथा ठीक है घट के आपको लिखना पड़ता घटा के ठीक है दीदी कुल 4 बैठक थी तो 44 दीदिना जो है उपस्तित रही तो पूरा टोटल यहां पे भी लिख दिया गया है अगर 2,4 दीदी ना भी उपस्तित रहती तो गटा के माइनस करके लिखा जाता तो दोनों को टोटल करके यहाँ पे हमने 88 उपस्तिती यहाँ पे हमने दर्ज कर दी है ठीक है इसी प्रकार से आपको भी करना है तो यहाँ देखे दीदी दो नंबर है प्राप्त रिड और रिड का भुकतान विबराण तो इस माह में समू कितना ब्याज मूलधन ग्राम शंगठन को दिया है या बैंक सीसियल खाते में जमा हुआ है ये आपको लिखना है ठीक है और आपके समू को किन किन स्रोतों से रिड मिला है ओ भी लिखना है तो यहाँ पे कालम देख लेते हैं कितने कालम है एक दो तीन चार पांच छे साथ कालम है तो बताते हैं कौन से कालम में कौन सी चीज लिखनी है तो यहाँ पे देखिए करम संख्या उसके बाद प्रात रिड का स्रोत प्रारंभ रिड की कुल रासी बकाया के साथ इस महीने तक वापस करने की रिड की कुल रासी इस माह में जमा रिड की कुल रासी बक लिखना है तो जाहिर सी बात है स्वेम सहाता समूहों को रिड ग्राम संगठन से मिलता है और बैंक सीसियल खाते से मिलता है और अनिसरोध भी हो सकते हैं ठीक है तो माल लेते हैं आपके समूह में भीयो सी आईफ का एक लाग दस हजार रूपया आया है तो आपको लिखना है तो आप ये किस्ट बनाते हैं कि प्रतिमाह जो है हम ग्राम संगठन में दस हजार मूल धन और ब्याज होगा अलग से हम प्रतिमाह हो ग्राम संगठन में जमा करेंगे आपके खाते में एक लाग दस रूप करेंग मूल धन और जो व्याज होगा हम प्रतिमाह जमा करेंगे तो यहां कहां लिखा जाएगा यह चीज बकाया के साथ इस महीने तक वापस करने की रिड़ की कुल रासी तो यहां पे देखिए कि सबन गई है 10,000 मूल धन 825 रूप्य व्याज अब मार्च माह में समूह कितना ग्रा संगठन में जमा किये हैं वही चीज इस कॉलम में आपको लिखनी है ठीक है तो यहां पे देखिए 30,000 मूल धन 825 रूप्य व्याज इतना ग्राम संगठन में समूह के द्वारा जमा किया गया है बकाया मूल धन व्याज कुछ नहीं है तो क्यों नहीं है क्योंकि अगर यही मूल धन नहीं जमा होता ग्राम संगठन में तो यहां बकाया हो जाता चुकि यहां पे जमा हो गया है तो अब बकाया नहीं रहेगा और ब्याज जो है ब्याज भी ग्राम संगठन में पूरा जमा हो गया है तो यहां ब्याज भी बकाया नहीं लिखा जाएगा अगर नहीं जमा करते तो यहीं जो है मूलधान और व्याज बकाया हो जाता ठीक है और यहां पर एक बात देख लेते हैं तो माल लीजिए 10,000 की किस्त बनी थी समू 10,000 किस्त बनाया था कि 10,000 हम जमा करेंगे लेकिन यहां समू ने कितना जमा कर दिया 30,000 क्योंकि समू के पास एमाउंट ह हो गया थो ग्राम संगठन में ज्यादा मूलधन भुकतान कर दिया ठीक है अब सेसरिन समू के पास कितना बचा ग्राम संगठन का 80,000 कैसे एक लाग दस हजार का रिड़ समू लिया था ग्राम संगठन से जिसमें से 30,000 भुकतान कर दिया ग्राम संगठन में अब बकाया सेस प्रिंट समू के पास कितना है 80,000 रूपया है दिदी ठीक है जिस माह का आप मासिक प्रतवेदन बना रहे हैं उस माह में आप कितना ब्याज मूलधन गराम संगठन में जमा किये हैं वही चीज आपको लिखनी है ठीक उसी प्रकार से CCL का भी लिखना है जिस माह का आप मासिक प्रतवेदन बना रहे हैं उस माह में कितना मूलधन और कितना ब्याज आप बैंक CCL खाते में जमा किये हैं वह चीज आपको लिखनी है CCL बैंक का जान लेते हैं दो नंबर CCL बैंक से रिण मिला है अगर आपके समू को जो है बैंक CCL लोन मिला है तो कितना मिला है वह रास 50,000 जब आप बैंक से लिए थे तो आप एक किस्त बनाए होंगे कि हम प्रतिमाः 5000 रूपिया CCL बैंक खाते में जमा करेंगे ठीक है तो किस्त बन गई 5000, 5000 मूलधन और जो ब्याज होगा 500 रूपिया ब्याज ठीक है तो अब कितना आप इस माह जमा किये है CCL खाते में ओ आपको लिखना है तो यहाँ पर देखे इस माह में जमा रिंड की कुल रासी तो कितना जमा की है 5000 मूलधन 500 रूपिया ब्याज CCL खाते में जमा हो गया है बकाया मूलधन ब्याज कुछ नहीं है क्योंकि दीदी ने जितना किस्त बनाई थी किस्त के हिसाब से पैसा ले जाकर के CCL खाते में जमा कर दी है तो बकाया मूलधन नहीं है अगर जो किस्त दीदी ने बनाई थी 5000 मूल धन और 500 रूपिय ब्याज अगर ये पैसा दीदी नहीं जमा करती CCL बैंक खाते में तो यही पैसा जो है बकाया मूल धन और बकाया ब्याज हो जाता चुकि दीदी ने समय से नियम से जमा की है समूह में कितना रिड बचेगा 45000 रूपिया कैसे 50000 का समूह ने लोन लिया था CCL का जिसमें से 5000 जमा कर दिया अब समूह के पास 45000 रूपिया रिड बचा है दीदी ठीक है और एक बात बता देते हैं इस कॉलम को जबाब भरेंगी जिस माह का मासिक प्रतिवेदन बनाएंगी यदि आपका समूह उस माह में जो है ब्याज मुल्धन की वापसी नहीं किया है तो उसको आप नहीं दरसाएंगी अगर हाँ आपके समूह ने पैसा लिया है तो कितना लिया है वो आपको यहाँ पे दरसाना पड़ेगा ठीक है अगर माल लेते हैं आपके समुम में किसी भी परकार का पैसा भी नहीं आया है, ना CIF का आया है, ना CCL का, तो इस कालम को आप छोड़ सकते हैं, इसको आप नहीं भरेंगे, ठीक है दिदी? जिस माह का आप बना रहे हैं, उस माह में कितना आप ग्राम संगठन में ब्याज मूलधन जमा किये हैं, कितना आप बैंक CCL खाते में जमा किये हैं ब्याज मूलधन, वही सारी चीजे इस कॉलम में लिखनी हैं, रजिस्टर से देख करके तो कहा से मिलेगा, आपको काउन से रजिस्टर से देखेंगे, तो सामान ये खाता बही से, CIF मद से आपको मिल जाएगा, ठीक है, और बैंक CCL वाला जो है, ये बैंक CCL मद से मिल जाएगा, सामान ये खाता बही से देख करके आप लिख सकते हैं, अब तीसरा है समू की आय ब्याय का विवरण यहाँ पे समू की आय ब्याय का विवरण देना है आय ब्याय के बारे में बतात देते हैं आपको समू में जो पैसा प्राप्त होता है उसे आय कहते हैं उसे इनकम कहते हैं और समू के द्वारा जो पैसा खर्च किया जाता है उसे ब्याई कहते हैं ठीक है तो यहाँ पे देखिए कई कालम बने हुए है एक दो तीन चार पांच छे कालम बने हैं तो यहाँ पे देखिए आय का विवरण आपको देना है और यहाँ पे ब्याई का विवरण देना है तो सबसे पहले हम आय के भारे में जान लेते हैं समू की कौ प्रत्वेदन रहें उसी माह का आप लिखेंगे तो मैं मार्च माह 2013 का बना रही हूं उस माह में जितना ब्याज आया है टोटल जो है जोड़ करके हमने लिखा है तो इस मार्च माह में कुल ब्याज जो आया है दो हजार आफ सो पचीस रूपया ब्याज समूं को प्राप्त बैंक खाते पर ब्याज प्राप्ति देखिए बैंक खाते पर हर महीना ब्याज नहीं मिलता है तीन महीने चार महीने में मिलता है तो उस माह में जो भी ब्याज आया होगा आप पास्बुक से देख करके लिख सकती है तो 45 रूपय आया था तो हमने पास्बुक से देख कर अन्य में क्या लिखेंगे अन्य में वो चीज लिखी जाएगी जैसे आपके समु से कोई दीदी आई CRP के पत्पे कारी कर रही है तो संस्था गत सुल के कट के ग्राम संगठन के द्वारा मिलता है CRP के मांदे से अगर वो रासी आती है तो आप लिख सकते हैं तो जैसे पे आया है 450 रूपया तो यहाँ पे लिखा गया है टोटल जोड करके जो है यहाँ पे नीचे आप सब को लिख देना है टोटल कितना आए जो है इनकम समू को इस माह में हुई है ठीक है तो कितना हुई है 3330 रूपया उसके बाद अब ब्याय के बारे में जान लेते हैं ब्याय का विबराण ग्राम शंगठन द्वारा दिये गए रिड़ पर ब्याज वापसी ग्राम शंगठन जो समू को रिड़ है तो वो ब्याज तो लेगा ही तो समू कितना ब्याज भुकतान किया है ग्राम संगठन को वो लिखना है तो कितना ब्याज दिया है यहां पे देखिए 825 रूपया तो यहां पे भुकतान साइड में लिखा जाएगा 825 रूपया ब्याय में इतना पैसा खर्च हुआ है में कोई दीरी समू का रेजिस्टर लिख रही है तो उनका भी मान दे आपको देना पड़ेगा तो कितना दी है 100 रूपया उसके बाद याता यात खर्च जैसे बैंक आने जाने का बलाक आने जाने का जो अध्य सचिकोस अध्यच होती हैं उनके द्वारा खर्च किया गया है क जो है समू में जमा किया गया तो कितना 500 रूपया ये भी खर्च हुआ है ठीक है उसके बाद 500 रूपया यहाँ पे जो है आप और दिखाएंगी यहाँ पे आप दिखा सकती है CCL ब्याज CCL बैंक ब्याज अगर आतान की हैं यहाँ पे देखिए 500 रूपया तो 500 रूपया य हजार पचीस रूपया ठीक है जब आप आए बे बनाएंगी तो ये किलियर हो जाएगा कितना हमारे समू की इंकम हुई है और कितना खर्च हुआ है यही बनाना है इस कालम में उसके बाद अब यहां नीचे ग्राम संगठन द्वारा दिये गए रिंड पर मूलधन वापसी ग ग्राम संगठन में जमा किया है तो यहां पे लिखना पड़ेगा ठीक है माह के अंत में बैंक में कुल सेसरासी मार्च माह के अंत में समू के बैंक बचत खाते में कितना पैसा है वो टोटल लिखना है कितना है पांच हजार माह के अंत में सेसरासी हाथ में मार्च माह का मास बिबराड़ तो अब संहुखी कोई कारियों कारी चैसे कूपोसर स्वच्चता पे चर्चक की हैं जागरूकता रैली निकाली है तो वो लिखना है तो यहां पे देखिए कुपोसर सुच्छता पर जागरूकता रैली निकाली गई दीदियों को साथ में ले करके तो यहां पे लिख सकती है उसके बाद पदा अधिकारियों का हस्ताचर यहां पे आप क्या क आपके समुव्य में जितने सदस्योs के रिंद । तथा रिंद भुक्तान क समुव्य के जितने सदस्यो we have she कितने सदस्ते रिंड लिए हैं, कितना भुक्तान किये हैं, कितना बकाया है, उनकी प्रोग्रेश रिपोर्ड जो है बना के देना है इस मासिक प्रतवियदन में ठीक है, तो यहां पर देख लिजिए, तो यहां पर देखिये, इस समूह में कुल 11 सदस्ते जुड़े हैं, तो आपके समय में जितने सदस्य होंगे उतने का आप नाम लिख सकती हैं तो 11 दीदी जुड़ी है तो 11 दीदी का नाम हमने देखिए पहले से लिखके रखा है को मैंने बना लिया है देखिए दीदी मैंने इस फार्मेट को जो है पहले से भरके रख लिया है ताकि कम समय में आप को ज़्यादा जानकारी बता दें तो यहाँ पर देखिए काई कालम बने हुए है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दसो कालम में क्या क्या कुछ है जान लीजिए करम संख्या सदस्य का नाम रिड की प्रारंब रासी रूपए में पिछले माह तक बकाया सेस रिड से दीडी आप लोग देखिएगा टेवल वाई टेवल जो है हम एक एक दीडी का डाटा आप सबको बताते हैं तो सुमिंत्रा दीडी है ठीक है सुमिंत्रा दीडी जो है इतना पैसा ली थी पांच हजार ली है फरवरी माह में ली है तो मार्च माह में इनका ये बन रहा है म तो पिछले माह तक बकाया सेस रिड़ तो इन्होंने फरवरी माह में लिया है चूकि अब मार्च माह में इनको जमा करना है तो इनका पिछले माह का तो कोई ब्याज मूलधन बकाया है नहीं जो लिखा जाएगा ठीक है कुछ भी बकाया नहीं है अब इस महीने की मांग रासी इस महीने की जो मांग है समू के द्वारा 500 मूलधन 50 रूपय ब्याज चूकि दीदी जब 5000 ली थी तो दीदी ने किस्त बनाई थी कि हम प्रतिमाह 500 मूलधन और अलग से जो ब्याज होगा हम प्रतिमाह 500 करके जमा करेंगे तो इनका मांग आया है स समुँँ के द्वारा 5050 रूपय ब्याज थीक है बकाया के साथ इस माह की वापसिछू कि दीदी का तो कुछ बकाया है नहीं अभी ये कही महीना हुआ है तो इनको जमा करना है तो कितना 500 मूलदान 50 रूपया थी इस महीने की वापसी दीदी ने कितना समूह में जमा कर दिया है वो लिखना है आपको जो है देख करके तो कहां से लिखेंगी सभी सदस्यो कराता रिर्ड पुस्तिका के माध्यम से आपको मिल जाएगा क्योंकि रिर्ड पुस्तिका में ही लिखा जाता है कौन दीदी कितना प मूलधन 50 रूपया ब्याज बकाया मूलधन ब्याज कुछ नहीं रह गया ठीक है अगर दीदी ये 500 रूपया मूलधन और ब्याज ना जमा करती तो यही पैसा जो है यहां बकाया मूलधन हो जाता केवल ब्याज ही जमा करती मूलधन ना जमा करती तो यह यहां पर मूलधन बक लिखा जाता चूंकि दीदी ने जमा कर दिया है तो यहां पे कुछ नहीं लिखा जाएगा अब नया रिंड वितराड दीदी ले लिया ही नहीं है क्योंकि अभी जो पैसा लिया है उसको पूरा जमा ही नहीं कर पाई है तो नया रिंड उनको कहां से मिलेगा रिंड की सेस रा है अब यही 4500 रूपय जब आप अगले माह में अप्रैल माह का इंपियार बनाएंगे मासिक प्रगती रिपोर्ट तो यही पैसा 4500 यहां पे आ जाएगा रिर्ड की प्रारम भरासी यही पैसा हो जाएगा 4500 ठीक है उसके बाद आरती दीदी का देख लेते हैं आरती तो अग माह एक 1000 रूपया मूल धन और ललग से ब्याज हम जमा करेंगी तो पिछले माह तक बकाया सेष्रेड यहां पे मांगा जा रहा है ठीक है अब पिछले माह तक आरती दीदी का कितना बकाया मूल धन है कितना ब्याज है यहां पे लिखना है चुकि दीदी ने पिछले माह ना तो ब्याज जमा किया था ना मूलधन ही जमा किया था तो यहाँ पे इनका बकाया एक हजार मूलधन हो गया अगर जो दीदी पैसा लेती है जिस माह की किस्ट बनाई है कि अगले माह में हम ब्याज मूलधन जमा करेंगे अगर दीदी नहीं जमा करेंगी तो वो बकाय ब्याज और मूलधन में यहाँ पे लिख्या जाएगा इस कालम में आप लिख सकते हैं तो दीदी ने ली थी और वादा किया था कि हम हर माह जमा करेंगे दीदी ने जमा नहीं किया बकाया हो गया तो बकाया एक हजार मूल धन सौ रूपिय ब्याज दीदी का बकाया हो गया पिछले माह तक ठीक है इस महीने की मांग रासी इस महीने की मांग रासी अब बढ़ चुकि इस माह में दीदी का बकाया है तो यहां पे हो गया 2000 मूल धन और 200 रूपिय ब्याज हो गया 100 रूपिय अगले महिने का और 100 रूपिय इस माह का 200 हो गया ठीक है बकाया के साथ ही समाह की वाफसी बकाया के साथ ही समाह दीदी को कुल कितना रूपिय जमा करना पड़ेग और बकाया ब्याज मूलधन कुछ नहीं है क्योंकि दीदी ने पूरा जमा कर दिया है, नए रिड अभी दीदी ने लिया नहीं है, और उसके बाद रिड की सेसरासी आठ हजार, चूकि दीदी ने 10,000 लिया था, 2,000 जमा कर दिया, अब दीदी के उपर 8,000 रूपया कर्ज रह यही पैसा अगले माह जब YMPR बनाएंगे यही पैसा जो है प्रारंभिक नगत सेस यहीं पे हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे देखिए सोना दीदी है 30,000 ली है समू से पैसा रिंड की प्रारंभरासी इनकी जो है 30,000 है पिछले माह तक बकाया सेस रिंड पिछले माह तक इन की जो है मूलधन की किस्त हो गई और 3 माह का इनका ब्याज एक प्रतिसत के हिसाब से 30,000 का 900 रूपया इनका ब्याज हो गया ठीक है इस महीने की मांग रासी अब बढ़ जाएगी क्योंकि 3000 पहले का मूलधन 1000 इस माह का मूलधन कुल टोटल 4000 मूलधन इनको जमा करना है और 900 तीन महीने का ब्याज पहले का और इस माह का 300 ब्याज टोटल जोड करके कुल 1200 रूपया ब्याज 4000 मूलधन 1200 रूपया ब्याज इनका इस माह की मांग रासी हो रही है ठीक है बकाया के साथ इस माह की वाफसी अब इनको कितना करना है 4000 मूलधन 1200 रूपया ब्याज इनको जमा क अब इस महीने की वाफसी ये कितना की है ये लिखना है तो 10,000 मूलधन और 1200 रूपया ब्याज ठीक है तो अब बकाया मूलधन ब्याज तो कुछ है नहीं अगर यहां पर बकाया हो जाता तो यहां पर हम मूलधन बकाया लिख देतें लेकिन दीदी ने पूरा जमा कर दिया है अब दीदी के पास कुल कितना रेड़ बच गया है 20,000 अब अगले माह दीदी को केवल 20,000 का ही ब्याज देना होगा और यही 20,000 रूपया अगले माह यानि जब आप अपरेल माह का ये अंपियार बनाएंगे तो यही जो है प्रारंभिक नगद सेस हो जाएगा ठीक है उसक अब बात कलावती दीदी हैं कलावती दीदी ने भी पैसा नही लिया है समु से इनके भी नाम के आगे जो है नील रहेगा ठीक है सावित्री ने 3000 रूपया लिया है और इन्होंने किस तो बनाई है कि एक माह में हम पूरा पैसा जमा कर देंगी ठीक है तो इन्होंने फरवरी माह में लिया है मार्च माह में इनको जमा करना है तो पिछले माह तक बकाया से स्रीर तो कुछ रहेगा नहीं ठीक है इस महीने की मांग रासी जो आई है समुख के द्वारा तीन हजार मूलधन पूरा और तीस रूपिया ब्याज आया है उसके ब पूर ब्याज होता है पूर ब्याज इन्होंने जमा कर दिया है टोटल पिछला इनका पैसा जमा हो चुका है नया रिड मंजूरी ये ले ली है दस हजार नया रिड इनको दिया गया है ठीक है तो यहां पे देखिए बकाया रिड अब इनका कितना रह गया है दस हजार रू के अंदर में पैसा पूरा जमा कर देंगी तो फरवरी माह में लिया है तो मार्च माह में इनको जमा करना है तो पिछले माह तक तो कोई सेश बकाय इनका है नहीं और इस महीने की मांगरा से ये 1000 मुल्धन 10 रूपिय ब्याज आया है ठीक है बकाया मोलधन भी आज कुछ नहीं है और नया रिड वितरन मंजूरी कुछ नहीं ले रही है बाकि इनका पैसा यहाँ पे नेल हो गया दीदी ने पूरा पैसा जमा कर दिया है अब दीदी के पास कोई कर्ज नहीं है इस माह तक ठीक है उसके बाद मेखना दीदी का भी देख लेते है 500 रूपिया इन्हों ने लिया है यह बोली थी कि हम जो है एक माह के अंदर में जमा कर देंगे लेकिन चुकि इन्हों ने एक माह के अंदर में पैसा नहीं जमा किया तो यहाँ पे लिखा जाएगा पिछले माह तक बकाया से सरेड़े तो पिछले माह का आप कहां से देखें जो दीदी ने पैसा लिया है कितने माह का इनका ब्याज मुलधन बकाया है वो टोटल जोड करके रिन पुस्तिका से तो यहां पे लिखना है तो मैंने यहां पे लिख दिया है 500 मुलधन और 30 रूपिया ब्याज 6 माह का टोटल और उसके बाद इस महीने की मांग रासी तो इस म बाद बकाया के साथ इस माह की वापसी इस माह में इनको कितना वापस करना है 500 मूलधन 35 रूपिय ब्याज और दीदी ने कितना जमा किया है इस महीने की वापसी में तो 500 मूलधन 35 रूपिय ब्याज दीदी ने पूरा जमा कर दिया है बकाया मूलधन कुछ नहीं है ब्याज दीदी ने लिया है यहाँ पे देखिए पांच हजार रूपया अब यही पैसा जो है अगली बार जो है अप्रेल माह में जब आप अंपियार बनाएंगे यही पैसा प्रारंभिक नगत से सुफ हो जाएगा ठीक है उसी इसाफ से इनका देख लेते हैं सोभा दीदी का तीस माह का अंपियार बना रहे हैं तो इनका तो बकाया कुछ रहेगा नहीं अब जो है इस महीने की मांग जब आएगी तब जमा करेंगी तो मांग आ गई है एक हजार मूलधन तेन सो रूपया ब्याज दीदी को जमा करना है तो बकाया के साथ ही इस माह की वापसी इस माह की व पर एक हजार की किस्त बनाई थी एक हजार पूरा मूलधन जमा कर दी है और एक महीने का पूरा ब्याज तीन सो रूपय दीदी ने जमा कर दिया है अगर यही दीदी मूलधन ना जमा करती तो यही मूलधन बकाया मूलधन में लिखा जाता ठीक है अब रिड़ बितरन दीदी ने लिया ही नहीं है क्योंकि अभी पुराना ही नहीं चुका पाई हैं तो अब बकाया में सेश रिडू दीदी के ऊपर कितना रह गया वनतीस हजार चुकि 30,000 में 1000 दीदी ने जमा कर दिया है अब 31,000 दीदी के ऊपर सेस बकाया रिड है उसके बाद कंचन का देख लेते हैं 50,000 कंचन दीदी ने लिया है तो यह बोली है यह 1000 प्रतिमाह करके हम ब्याज मोलधन समों में जमा करेंगे तो इन्होंने क्या किया जमा ही नहीं किया तो यहाँ पे देखें पिछले माह तक बकाया सेसरिड पिछले माह का इनका बकाया सेसरिड जो भी दीदी पैसा लेती हैं आपको ध्यान देना होगा यह पियार बनाते समय उनका पिछले माह का बकाया ब्याज मोलधन आपको देख टोटल जो है पिछले माह तक बकाया से इस रिड में आपको लिखना है, जितने माह का उनका बकाया रहेगा, चाहे एक साल का 6 माह का 10 माह का ठीक है आपको लिख लेना है तो यहां पर देखिए 1000 मूलधन बकाया है और 500 रूपिय ब्याज बकाया है उसके बाद इस महीने की मांगरासी बढ़ गई है 2000 मूलधन हो गया है और एक हजार ब्याज तो कैसे हुगा है पिछले माह का एक हजार मूलधन और पिछले माह का पांसो ब्याज तो यहाँ टोटल हो गया है दो हजार मूलधन एक हजार ब्याज हो गया है अब बकाया के साथ इस माह की वापसी इस माह में कितना इनको वापस करना है तो दो हजार म महीने की वापसी दीदी कितना कर रही है तो कितना कर रही है एक हजार मूलधन एक हजार व्याज चुकि यहां पे दीदी को कितना मूलधन वापस करना था दो हजार करना था लेकिन दीदी ने यहां कितना किया एक हजार अब इसमें से एक हजार दीदी ने नहीं जमा किया तो यह बकाया मूलधन में यहां लिखा जाएगा बकाया मूलधन वाले कालम में एक हजार इनका लिखा जाएगा इसी हिसाब से ठीक है तो यहां पे देख लीजिए कंचन दीरी ने पचास हजार लिया है रिण रिण की प्रारम भराजी पचास हजार कंचन दीरी ने लिया है इन्होंने किस्त बनाई है कि प्रतिमा एक हजार मूलधन और पांसो रूपिय ब्याज हम जो ब्याज होगा वो जमा करेंगे ठीक है तो यहां पे अब देखे पिछले माह तक बकाया से इस रिण इनका पिछले म आज एक हजार मूलधन पांसो रूपिय ब्याज बकाया है ठीक है इस महीने की मांगरा से अब इनकी बढ़ जाएगी क्योंकि पिछले माह का एक हजार और इस माह का एक हजार टोटल दो हजार हो गया और पिछले माह का पांसो रूपिय ब्याज और इस माह का पांसो रूप महीने की वापसी दीदी अपने समुह में कितना की है ये देख लीजिए तो दीदी एक हजार मूलधन एक हजार रूपया ब्याज दीदी ने जमा की है ठीक है चुकि यहां पे दीदी को जो है दो हजार जमा करना था लेकिन दीदी ने कितना किया एक हजार मूलधन जमा की एक अब बकाया मू लधन कितना रहे गया 1000 रूपया ठीक है वो यहां पर लिखा जाएगा अब दीदी ने पचास हजार लिया था एक हजार दीदी ने समूप में जमा कर दिया अब दीदी के ऊपर कितना रहे गया 49,000 अब अगले माह दीदी 49,000 का ब्याज देंगी यही 49,000 अगले माह में जब आप MPR रिपोर्ट बनाएंगे तो यही हो जाएगा प्रारंभिक नगत सेसरेड की रासी यहाँ पे लिखी जाएगे उसके बाद इसी हिसाब से सुमन दीडी का देख लेते हैं सुमन दीडी ने 5000 लिया है समूंसे कर्ज तो पिछले माह तक बकाया सेसरेड इनका अब आप देखेंगे पिछले माह में इनका कितना बकाया सेसरेड है तो पिछले माह में इनका कोई भी बकाया सेसरेड नहीं है ठीक है अगर होता तो यहाँ पे लिखते ब्याज मूलधन नहीं है तो नहीं लिखा जाएगा इस महीने की मांग रासी इस माह में इनको कितना जमा करना है एक हजार मूलधन पच्चास रूपिया ब्याज जमा करना है ठीक है बकाया के साथ इस माह की वापसी इस माह की वापसी इनको कितनी करनी है एक हजार मूलधन पच्चास रूपिया ब्याज दीदी को जमा करना है ठ तो इस माह में दीदी ना तो ब्याज जमा की हैं ना ही मूलधन जमा की हैं ठीक है अब चुकि अब दीदी ने ना तो ब्याज जमा किया ना मूलधन जमा किया तो कहां पे इनका बकाया लिखा जाएगा ब्याज मूलधन तो यहां पे लिखा जाएगा बकाया मूलधन ब्याज इसी प्रकार से लिखना है दीदी सभी सदस्यों का जो जिस हिसाब से पैसा जमा कर रही है अपने समूह में ठीक है तो यहाँ पे देखिए पांच हजार दीदी के ऊपर जो है कर्ज बरकरार है वही जितना पांच हजार ली थी पांच हजार पूरे है कुछ कम नहीं हुआ क्य प्रारंबरासी फिर यही पैसा सो करेगा दुबारा ठीक है अगले माह में जब इनको ब्याज देना होगा तो डबल करके ब्याज लगेगा तो यहां पे कुल योग कर लेना है रीड़ की प्रारंबरासी को पूरा टोटल जोड़के यहां पे लिख लेना और कितनी सदस्च से रिड लिया है पूरा टोटल जोड करके लिख लेना है जैसे कि हमने यहां पे लिख लिया है यहां पे देखिए रिड की प्रारंब रासी इसको पूरा टोटल जोड करके यहां पे आपको लिख लेना है जो भी रासी आती है उसके बाद यहां पे पिछले माह तक बकाया से सिरेर, मूलधन ब्याज को तोटल लिख लेना है मूलधन का, ब्याज का उसके बाद इस महीने की मांगरा लिख लेना है ब्याज भी पूरा जोड Teak यहाँ नीची तक लिख लेना है ठीक है, बकाया के साथ इस महा की वापसी मूलधन ब्याज इसको भी टोटल यहाँ पे जोड़ के लिख लेना है उसके बाद ब्याज को भी यहाँ पे टोटल जोड़ के लिख लेना है उसके बाद इस महीने की वाफसी मूलधन ब्याज इसको भी टोटल जोड़ करके यहाँ पे लिख लेना है ठीक है जैसा कि हमने लिख लिया है उसके बाद बकाया मूल धन ब्याज यहां पे आपको लिख लेना है बकाया मूल धन और ब्याज उसके बाद नया रिंड कितने लोगों नया करज लिया है वो भी टोटल जोड करके यहां पे लिख लेना है उसके बाद रिंड की सेश रासी बकाया रिंड सदस्यों के ऊपर कितना है टोटल 11 सदस्य है तो 11 सदस्यों में से जितने सदस्यों ने पैसा लिया है उनके ऊपर कितना बकाया सेश रिंड है टोटल यहाँ पे सो करेगा जब इसको आप टोटल जोड करके लिख लेंगे तो देखिए यहाँ पे अब आपको देखना है कितने सदस्यों को आपने रिंड दिया है तो एक लाग चोंतिस हजार पांसो दिया है आपने ठीक है अब यहाँ पे देखिए अब सेस रिंड कितना बकाया उनके ऊप कितनी ब्याज की इनकम हुई है तो कहां से देखेंगे तो यहां से देख सकते हैं इस महीने की ब्याज वापसी दो हजार आट सो पचीस रूपया हुई है आप सब देख सकते हैं ठीक है उसके बाद अगर मूलधन आप देखना चाहते हैं इस माह मार्च माह में कितना लगा सकते हैं अपने समू की प्रगती रिपोर्ट देख सकते हैं बना सकते हैं ठीक है सारा कुछ आप देख सकते हैं तो इसी हिसाब से दीदी मासिक रिपोर्ट बनाई जाती है इसी हिसाब से आप सबको बनाना पड़ेगा तो दीदी आज की यह वीडियो मासिक रिपोर्ट से रिलेटिव नई से नई अपडेट आप सब को मिलती रहे तो दीदी आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारिक के साथ तब तक के लिए धन्य बाद दीदी